साम देहिनाम हे तुरूपों देवादिशह सौपनिशदाम पूरुष सार्यभूत माया स्वामी समुपरटितो वेद वेदान्त वाकेर ब्रह्माती तो रुदी प्रविशताम् स्वामिनारायनों सो ओम् असतो मासत गमया तमसो माजोतीर गमया मृत्योर्मा मृतं गमया ओम् शांति ही शांति ही ृ सही सामियर्यण बगवान नी जय अक्षर पुर्शोत महराज नी जय बुना थी ता अनंद स्वामि मह राज नी जय बगत जी महराज नी जै, शास्त्री जी महराज नी जै, योगी जी महराज नी जै, प्रमुक स्वामी महराज नी जै, दिल्ली अक्षरदा महोत्सव नी जै, जुनागड मंदिर महोत्सव नी जै पस्चिम जगतमा पीटर फाव करिनेक मोटा लेखक थगी चया है आ पीटर फावे हुमन बीइंग नमनेक पुस्तक लख्यू छे आ पुस्तक नी अंदर खुब जेक सुन्दर प्रसंग नू उल्लेक करता त्यों लखे चे परशी आ करिनेक देश चे एनो यूराज जमीर हतो जमीर आ यूरादनू नाम छे आ जारे यूराज हतो अन पोते राजा बनवानों हतो ते पुर्वे एने पोताना मनमा संकल्प करेओ अत्यार सुधी मा कोई ये राज्य न चलावी होई एवू राज्य मारे चलावू छे माटे पोताना तमाम विद्वानोंने बोलावया तमाम इतियास कारोंने बोलावया अन पछी केचे कहुँ राजा थाओ अन मारे कल्यान राज्यानी स्थापना करवी छे मारा राज्यामा कोई व्यक्ती क्यारे दुखी न होए ए माटे मने अत्यार सुधी मा मानव जातनो जार्थी प्रारम थयो एनो तमाम इतियास संशोधन करीने आपो एमा कोनी कई भूल थाई छे एबदी हुँ जानी शको कया राज्य मा दूखावतु तु कया कारणो थी योहुँ न लावा दो एनो इतियास मने तमे संशोधन करीने आपो पोताना तमाम विद्वानोंने एने संशोधन माटे मुखले आपन केटलू मोटू कारियेज मानव जातनो जार्थी प्रारम थोयो त्यार्थी अत्यार सुधी न इतियास नू संशोधन करीने आपनू विद्वानों गया, एक वरस, बे वरस, एमेम करता करता, वीस वर्ष परियन संशोधन करिऊ, वीस वर्ष उधी मानव जातनों इतियास एनू संशोधन करिऊ, ए वक्ते तो बिलो जमीर, यूराज मा थी राज्या पदे पढ़ पोते, आवी चुके लहतो, विद्वानों इनी पासे जाएचे, राजा जीन क्या चेक, राजा जी आपने यादा जहुशे, आप जारे यूरा जहता, ती वक्ते आपे आपे आदेश आपयो तो, कि मानव जातना इतियास नू संशोधन करिऊने लाओ, अमें लही ने आविया चे, राजा के क्या चे, एके बार चे, एके उंट उबाता, राजा के आतो उंट छे, एक ए उंट नी ऊपर अमें पुस्तक को बरेला चे, एक उंट उपर पांचो पुस्तक एवा बार उंट छे, तमें जे पुस्तक वांचो बार पज़ू साइट, आछ जार जिटला पुस्तक नी अंदर आखा विश्वनी तमाम थो तो तमे एक कल्यान राज्यानी स्थापना करी शक्षो राजया पाच्या आविया अने बार उंट माथी तर त्रण उंट थया एले पंदर सो पुस्तक जेटला वद्या था राजा पास से आवे छे राजा ने कहेचेक आटला पुस्तको तमे वांची लो एमा मानव जातनों इतियास आवी जेशे राजा के मारी उंमर थवावी छे आ पंदर सो पुस्तको कैरे वांची राजा ना गणा बुदा कारियो करवा माहूं एटलो व्यस्तो होँचु नियम नुवांड वन्चाई जे ता आटला बुदा पंदर सो पुस्तको ए वांचवा तो अतिशे भारे छे एके थोडू तमे संग्शिप्ति करण लें करीने आओ फरी थी विद्वानवदा संशोधन करवा गया केटला वर्ष वीत्या दस पंदर वर्ष पछी पाच्या आवे छे अन राजा जीन क्या चेक अवे एक का जूंट वधिव छे एक उंट उपर पांसो पुस्तको चे अन तमे आटलू वां चुँडा शेखों एके मने आनू का इक सार तमें कई दो एक सार कई दो एक पुस्तक तमें करिया आपो तेले पांसो पुस्तक मां थी एक पुस्तक करियू अन्ये वक्ते करीन लाया तो राजा मुरुत्युपथारी पर सूता था राजा केके तमेसू सार लाएवा एके सार चे एक वाक्य मां तमने कई दिये चे आम तो बहुच कठीन चे छतापन मानव जातना इतियास नो एक वाक्य मां सार आवी जाई चे त्रोण शक्दों चे ना जुद्यादा Man, he was born, he suffered and he died प्रुथी पर जे ट्ला कई मानव सो जन्में चे कई वीशेश कर्यावगर जन्मवणों जन्मवानों सहन करवानों अनम्रुत्यू पामिन चाले जवानों गांदी नगर अक्षार धम्मा पड़े दर्शन करवा जहिए त्यारे प्रथम नंबर ना होल नी अंदर एक मानस शिल्प चे एपो ते पोता नुझ गड़तर करिवियो चे You are the stone, you are the sculpture, कि तमें तमारी जाते गड़तर करो चो एनी पाचर नी बाजु मां किटलाक पत्थर हो राख्या चे अने एनी साइड मा किटलाक मानसो जारे प्रुथिव पर जन्मधारन करेचे त्यारे आम मनमा बव मोटी होश साथे, आकांक्षा साथे, अपेक्षा साथे के प्रुथिव पर मारे कई करी बतावो चे पची वच्चे पृत्वी छे आतरप थी मानसो प्रवेश करेचे अन पची पृत्वी नी आबाजू मानसो राख्याचे बदा नत मस्तक बनी अन पाच्या च्या ले जाईचे बदाये आकांग शाराख्य होईचे पण कोई नवकारिये करी शक्ता नथी मानव जातनो आज इत्यास चे अपड़ी साधी बाशामा केव होए तो आपड़ा बदानो जन्मत थी मांडीनी मृत्यू परियाननी शुकारी किरदी होईचे स्वमवारे जन्मिया, मंगलवारे मोटा थिया, बुद्धवारे बुद्धी आवी, गुरुवारे घर मांडियू, शुकरवारे चया चुकरा थिया, शनीवार मांदा पड़यान रईवार मरी गया आ साथ दिवस्ति अंदर आखा बदानो दैनी क्रम अने मृत्यू थी जीवन थी मृत्यू परियाननों बदू आवी जाये चे कई विशेश करी शक्ता नती, कई एवु बाथू बांदीनी बदा जता नती पण गुणातीच समिय पुतानी वातमा लख्यू चे के जाथी अचानक उचाड़ा बरवा एने अर्थे जीव उद्यम करे चे अने जिया कायम रेवानू चे एना माटे कोई पूरुशार्थ करता न थी अई आपड़े कोई ये कायम रेवानू न थी, छता अपण कटलो पूरुशार्थ करिये चे आपड़े कोईकना गरे मेमान बने होई ये, अथ्वा तो बाड़ाना गरमा रेता होई तो बाड़ानू गर तमने तमारा खर्चे ओईल पेंट करावानू मान, डिस्टेंबल लगावानू मान, थाई फरनीचर कराविये, साराम सारा वलपीस लगाविये पर मेनेट, मन न थाई कारण के गर बाड़ानू छे, पन स्वामी केचे आपड़े बधा बाड़ाना गरमाज रहिये छे, आपड़े आत्मा ची आ देहनी अंदर आपड़े बाड़े रहा छे, छता पन एना सुषो बनमा, एने साच्यवा माज आपड़ो जन्माथी मृत्तियू परियंत नो समय चालेव जाए छे स्वामी केचे जियां काइम रहा वानुचे एना मटे कोई प्रहित न करता नथी dogs और बधानू अत्यारे आपड़े वडतर करियो ठो रहित नrika अतारे सिधू वडतर ये अपने मलशेनी छता पन आनो बवीश्यमा खुबज मोटो फाइदो परलोक नो बाथु हुने तमे बदा आ कथाना स्त्रवन द्वारा साथे साथे सत्पुरुष्टना महिमाना प्रसंगोनों स्त्रवन करी अने बांधीर्याचे एमा पन विशेश आ उपनीशदों ए उपनीशदों मा गईकाले आपड़े जोयो तो के मुंडक उपनीशद नी अंदर अक्षर अने पुर्षोतमनों सिध्दांत एक एवड शास्त्रीजी मारादने सपना आविव औने उपजावी काड़ियो न थी अक्षर अने पुर्षोतमनी वातों जे आम चे मांडुक्य उपनीशद, टोटल आपड़े दस, टोटल तो एक्सो अडार जेतला उपनीशद छे पन समयनों अवकाश आपड़ी पासे न थी, तर एक नियंदर मेटर पन थोड़ो गणू रिपीटेशन थया करे, एटले यहां थोड़ाक उपनीशद जोवानों दस्मिता चे, ओम शब्द ए बगवाननों प्रतिक सोरूपनों एक शब्द चे, ए ओमकार नी उपास ता केटली करी ते करवी, एनी केटली कवातो खुबज गहन चे, आम सबामा करवा जेवी नथी, कान के करिया तो समझाय वी पन नथी गणी बदी, खुब तात्विक वा एने आपड़े समझवानों प्रहत्न करेशू, कारण के आनी अंदर रूशियों आपणने समझावे छे, के आत्मग्न्यान और परमात्मग्न्यान प्राप्त करवी होशे, तो केकलिक पात्र ता अपड़े प्राप्त करवी पड़ शे, एक वार शिवजी और पार्वती, ए तो समझानना देवता चे, बसम शरीर पर लगावता हो इन बदानी खोपरी मानस नी, खोपरी दारण करियाती, पार्वती जी एक वारे तेवने प्रश्ण पुछो, के हे प्रभू, आपना गड़ामा अब दी मारा कोनी चे, खोपरीयो कोनी चे, शिवी जी के तमारी, प्र जेक्तला के जन्म थे आचे, ए दरेक जन्म नी, मृत्यू पची नी, खोपरी नी, मारा हूँ दारण करूछू, पार्वती जी के तमारी, खोपरीयो कहा चे, शिवी जी के मारी, खोपरीयो तमें प्यारोच, तमारी, खोपरीयो कहा चे, शिवी जी के मारी, खोपरीयो न थ जन्मदारन करवु पड़ेशे मारे जन्मदारन करवु पड़तो न थी, एके केम कारण के हूं आत्म ग्नान ने परमात्म ग्नान पामीं चुक्ल्पपवाइपन चूखेओ पाई एक हुँ तमारा गर्णाज चुके पात्रता तमें केड़वो पड़ मने आ ग्ण्यान आपो बहु आगरत है वटले छेवट एमनी आगल नम्तू जोखू पड़ियू छे पछी शीव जी किया चेक हुँ तने आपू पण कोई बीजो जिवात्मा सामड़ी जाए जेक उ उपात्र होई तो अनर्थ सर जाए एले सीव जी पोतानी पासे जीके डंबरू होई चे डंबरू वगाड़े चे जंगलनी आजू बाजू मा जे परवत्मा जीकी पशु पक्षी रेता उच बद्दाने उडाड़ी अनके टलाए किलोमेटर दूर खसेड़ी मुके चे एक केवड पारवतीजी सामबले चे उपदेश अपपानी शरुआत करे चे पारवतीजी शरुआत्मा तो आत्मा अत्मानी बातो हो थाई हा, के बराबर चे पणा तो आत्मानी प्रमा अत्मानी बातो हो था-दी rhiners ४ड़ेयों इंजोला कहा लागय ये तो शिवजी ना पात्रता वगर अप्पा जीवी नथी पन अतीश आगरे करें पार्वती जी जोला खवा लागया शीव जी तो पोते मस्तिमावी ना नेत्रों बेंची अन पोते कथावार्ता आत्मग्नाने परमात्मग्नानी वातों कर्या करता था अन्य पची कोई केमने साध पूरावतु बराबर चे अगल बतो शीव जी आँखो खोली पार्वती जो सूता था तो के हूँ वात करूछे मा साध कोण पूरावेचे अमा बच्चे हकार कोण आपेचे शीव जी ये तपास करी तो एक जाड़ उपर पोपट नू नानू बच्चु बेटु तो शूक शीव जी शीव जी ना पत्नी ना उदरमा गुसी जाईचे अन एमा थी जे जन्मत होयो ए शुकदेव जीनो तेथी तो शुकदेव जी जन्मत ही ए आत्मग्णानी हता एने पूर्व जनम मा ए शीव जी ना मुख थकी आत्मग्णान प्राप्त करीली दू हतु अईया मांडुक के उ पात्रता अईया कथा श्रवन करिये प्रमुक्स भाईमारा जेवा संत आवे चैनो के लाब लईये अध्यात मन तो आपणामा थोडू गणू के एक अंदर उत्री शके के पात्रता केळवाए तो ए पात्रता केळवनारो एक शांत्री बंत्र चे अपनी शुद्धी माटे जे आपने या महापुजाने विद्धी मा स्वस्ती वाचन मा पन सांबलिया चे ओम बद्रम करने भी ही स्रेणु याम देवा बद्रम पक्षे मा शबीद जजत्राहा स्थिरै अंग इस्तुष्टुवागो सस्तनु बिर्व्यशे मही देव हितम जड़ा युहू ओम शान्ती ही शान्ती ही शान्ती ही आ शान्ती मंत्र चे आनी अंदर बे प्रकारना विवेक उपनी शद्मा अपने वत्राम आव्या चे कि जो तमारे आत्मग्णान और परमात्मग्णान प्राप्त करवू होशे जो तमारे परमात्मानों सुख पमवव शे तो आ प्रकारना विवेक ए शिखवा पडशे एनी अंदर बद्रम पश्चे मा अने बद्रम स्रेणु याम देवा हां केता के अमें सारू सांबढ़िये अने सारू जोईये एक दर्शननो विवेक अने एक स्रवण नो विवेक आ उपनी शदना प्रारम मा अपणे शिखवाम आवे चे कारण के मानस मातरने बगवाने आ द्वार आपिया चे आख रूपी बेदवार चे अने कांड रूपी बेदवार चे एनी अंदर कच्छो पन भरी शकायेछे अने सारो माल पन भरी शकायेछे ये आपड़ा उपर आदार चे बगवाने आपणे स्वतंत्रता आपी चे एना आदर संतानों है शिओँ तो आपड़े सारो माल बधर वस्तुत आनी अंदर नाखी शकी शगीशू एक वार एक बापुजी ये पोता ना बंदे दिकराने पास से बोला वया पोते वृत्य था याता दिकरा उनका एक सौपानो तो के कहो दिकरो सारोचे वविश्य महिने सौपवेटले के कसोटी करवी थी बन्य दिकराइन बोलायान पची की दू के हूँ तमने 100-100 रुपिया पूछू अने एक एक रूम आ पूछू खाली रूम एक खाली रूम तमारे 100 रुपियान इंदर बरी देवानो जो एक छोक्रों के 100 रुपियाम आख्षो रूम क्यम नो बराए बापू जी के भी कई शरत के भी कई डलिल नहीं करवानी 100 रुपियाम आ रूम बरी देवानो तो जो बापू जीत पोता ना काम्मा व्यस्त थे आवा जो एक डिकराइव विचार करें हो जिक कुसंग नी लते चड़ेलो हो तो एके 100 रुपियाम बर्ववयत करीते बराए एके बीजूत कही आवे नह अपड़ा लाई ये तो आई 100 रुपियाम आपी दो ते चल के मारी रूम आखी बर्वानी चे ते 100 रुपियाम आखा उकेडा थी आखी बदी रूम बरी नाखी अन खुस था तो के बापू जी एक इदू जापड़े आगन्या पाड़ी चे बीजो चोकरों हैने विचार कर देके एमने मनकी दूचे बर्वान तो मारेके एक सारू बर्वु जोईये अन एक पण अनू खाली न रितियरी बरू तो 100 रुपियाम इंदर थी दुखाने गयो अगर बत्ती लिदी दीवो लिदो बगवानी एक मुर्ती लिदी अन पची आईवो रूम बा दीवो प्रक् पणा आओ शेके काणगे एक दम चलो चल बर्यू छे जीवी खोली ताखो उकेडो रुम मा बर्यो तो बराबर ने तमारी शरत प्रमाणे में करियो चेन बराबर चेके बीजा चोकरान पुच्यू तेशू बर्यू छे पेलो के आओ तो खरा तमे जाते जो इलो बर्यू बर एक पण अनु खाली नथी जेमा दिव्यत तेज न होए एक पण अनु खाली नथी जेमा बगवान नो वास्त न होए में बगवान नी मुर्ती राखी दिवो प्रक्टावेत आखी रूम मा बध्य प्रकास व्यापी गयो चे प्रकास थी रूम बरेली छे सुगन थी रूम बापुजी ये जोई हुके आने राजगादी आपबाजी व्यत्वा तो आपड़ु वसियत नामू आनाना में करवा जेवुँछे, पेलो तो छाण वासीदू बरे ओच्छा आखा गामनू, आ साचो दिकरो छे, एम आपड़े बद्या बगवानना पुत्र छिये, बगवान आनी कथावार्ता स्रवण संतना दर्शन्ती नेत्र निंदर बरीशू, एना ती पण बरीशू, तो आदर्श संतान नु लक्षण आछे, के बद्र वस्तुनू पोते श्तरवण करे, बद्र वस्तुनू दर्शन करे, एटले आ उपनिशतना शांती मंत्रमा बगवान आपन वीस्त्राने देवा हाँ अम्हें बद्र सांबडी है अमें क्यारे कोईनु अहीत ना सांबडी है अमें क्यारे कोईनु बूरू ए न सांबडिये अत्तारे जगतमा गणा बदा रस ए लोको पीता होये छे शेडी नी सिजान आवे तर शेडी नो रस पीवे उनाडमा केरी नो रस पीवे संत्रा नो रस पीवे, मोसंबी नो रस पीवे बद्दा रस लोको पीवे चे, पण बदा सिजनेवल होई चे एक मा त्रेजो रस चे जे बारे मास चाले चे बद्दा पीवे चे बद्दा सेल्समेन पण चे अन बद्दा ग्राहग पण चे आपड़े बद्दा ये वेचीहे पण ची है अने लएइए पणची, कयो रास आशे? हरी रास बद्धा सेल्समेन दियां, दुनियाना तमाम मानसो दुनियाना तमाम मानसो सेल्समेन पणची अने ग्राग कस्टमर पणची कयो रास अनिंदा नो रस? कुथली नो रस आपड़े बद्धा बोलो एकेक वारतो सेल्समेन बन्याची यन एकेक वारतो वेच्चो जशे अने ग्राहक तो गणी वार बन्याची ये सतत आपड़े अमे पण आपड़े वेच्ची ये छूट्थी आप पीये चे येमा कंजूसे करता द नथी बाओ ओछो आपशे तोई आपशे येमा आपड़े फिक्स दरन राखियु न थीक आटला बावे जवेच्चो आप्येज राखिये चिनिंदानो रस यें आपड़े रेडीये चे लोकोना कानमा अने कोग रेड़तु वेत आपड़ा कान दरीये छे ए निंदानो रस आपड़े पिवा माटे आ रस थी कोई दराता नती पण उपनीशद कहे छे के बद्रम करणे भी ही स्रेणू याम देवा केवड बद्र सांबलो, क्यारे कोईनू अहीत न सांबलो, क्यारे कोईनू अनिष्ट वस्तु यनू स्रवण न करो केवड स्वामिनायन संप्रदाय माद नहीं, बारत वर्ष्णा तमाम दर्म गरंथों मा आनी वातों करेली छे स्वामिवेकान नरेंद्र नात तरीके हता, ए वक्ते रामकृष्ण परमंस नहीं पासे, किटलीक व्यक्तिनी नबलाईनी चर्चा करता था रामकृष्ण परमंस तुरत बोल्या, के शुओ आवी बधी वातों सांबढ़वा माटे के करवा माटे तुमारा अस्रम माहेवो छे महाकाली ना दर्शन करवानी तुम आकांक्षा राखे चे, अन लोकोनी निन्दा टिका करे चे, तो माताजी ना दर्शन तने क्या थी थशे रामकृष्ण परमंस ना ए मिशन माँ पन आ वस्तुनों आटलों आगरे रखातो तो, आपड़ा संब्रदाय माँ तो, स्रीजी महराजी अतीशे आगर, आ वस्तुनों कैता के अबाव गुण ना त्याग नों राखे चे प्रथमना छठा वतना उत्मा जे अबाव गुण नी वात करे अने सांब्ले, ते अविवेकी छे लोयाना पेला माजे सांब्ले, ते देहा भीमानी छे, मध्यना चुम्बालीस माजे सांब्ले, ते आसूरी छे आपने कोई केक तमेत राक्सर जेवा छो, तो जगड़ो थाईन, हूँ कऊ तो पन आपने खोटू लागे, पन स्री जी महाराज आपने बद्दान असूर की दाचे अन्ची येज आपने असूर, कान के आप दी वात आपने सांब्ली येचे, महराज के चेक आ सांब्लू ए असूरनू लक्षन चे, आपनी परंपरामा महराथी मांडी, अन चेक योगी बापा सुधी प्रमुक्स्वाई महराज परियंत, आ वस्तुनो अतीशे आगर राख् अबावगुण ना रस्ताज आपने बंद करी देवा, कोई केवा वेत योगी बापा पोताना कान मा अंगलियो नाखी दे, कोई नी अबावगुण नी बाथ एक आरे पोते सांब्ली ना शक्ता, डॉक्टर स्वामी खाली कोई पिला हरी बगतों नी भूल हतीज, अनने अने योगी बापानों हाथ पकड़े ओतो, योगी बापा हाथ छोड़ीन जता र्या, शो सुचवे छे के अबावगुण नी वात करवा जशोत आटली कक्षाई पोचे आशोतो पन हाथ छोड़ीन जता रहे छे, ये गम्तुत नथी आ कोई ना अबावगुण नी वात एटले अतीश आगर अहीं आपड़ा पासे राख्योचे, कारण के निंदानों रस आ अबावगुण नी वातो सामड़ी ये तो सत्संग मा आपड़े जे कई प्रगती करी होयचे, ए प्रगती मा थी अधोगती ना पंथी आपड़े चालवा लागता होयचे, वस्ता खाच कार्याणी ना दरबार ता महराज माटे गणोबुदू समर पण बोग तेओनों हतु, पण बुडा दादलनी वातो सामड़ी, जिवा खाचर ना गरे उत्रया, निंदानी वातो सामड़ी इन सत्संग मा थी पड़वानों वारो, आवियो, एटले गमेत एटली उच्छाई पच्छा पच्छी पण क्यारे अभाव उगुणनी वात अपने सामड़वी नहीं, नहीं तो चोक्कस पतन थतु होएचे, एटले एक विवेक आछे, के सत्संग मा अभाव उगुणनी वात न सामड़वी, बीजू छे के बार फिल्मना गीतो छे बद्रम सामड़ू, एट पच्छी वह लुट्या प्रेकुडर चालू करवा गया, तो पिला हरी बगते तरत अमने अटकावे, के स्वामी एक मिनिट के, अमारी कैसेट काड़ी लो उन पची आपड़ी मुखू, शू कीदू? एके स्वामी अमारी कैसेट छे, काड़ी लो उन पची आपणी मुखू अमारी कैसेट थोड़ी जुदी छे, अन तम्मारे सामबली शेकाई नेवी थोड़ी जुदी छे, केम अमारी कैम बेद पाड़ो चो, काण के संतो न बेठावा एवा वक्ते फिलम नी हांबड़े छे, अन संतो बैसे तारे पेली मंदीर नी मुख्षे, सतसंग नी आपड़े राखी शक्ता न थी, काण के आपने बजार नुँ सांबलवनाव दा मन थाईशे, पन प्रेमार नेन स्वामी खाली सुरत नी बजार माथी पसार थता था, अन पिलू गणी का नृत्य करती थी, अन गीत गाती थी, कान मा एक वार शब्द पड़े, स्रीजी मारा नबीना कान, फिलिप्स टॉप टेन, चालून चालू जोएचे, एमाधी उचाद नधी आउता, ए सांबलया करिये, इतले स्रवन नो विवेक आपड़े चुकी जता होईचे, इतले यहां एपन के चेक आपड़ा हरी भक्तोई, क्यारे आ बजार नी वातों जे कहीचे, बा बढ़ोशू, तो बगवत कथावर्तानू स्रवन करू, एनी आसकती राखे, यहां जेम कथां बदा आठ वागे बेलावी जाएचे, एम कथावर्तानू स्रवन करिये, जेम उपनी शद्नी पाड़नो लाबली दो, अवे थोड़ाक दिवस पची पाची बागवत नी कथान स्रवन नो अपने लाप मडशे, आवा बगवालना चरित्रों नी जे कई वातो थाएचे, जे कई गिन्याननी वातो थाएचे, एनू स्रवन करिये, तो आपणू अंतह करन पन आ वातो थकी, ए पवित्र बनेचे, एकले आनी अंदर आ स्रवन नो विवेक सुच्वी रहाच बिजो विवक छे दर्शन विवेक, बद्रम पश्चे मा कहता के अमें सारू नी हाडिये, गणिवार आपणे सारू सांबली शक्ता न थी, अहीत सांबली याचे साथे साथे आपणे कोईनू सारू जोई शक्ता न थी, पिला गांधी जीना त्रण वांदर आवे जैन पू थी ये त्या थी सान सुधी मा किटला जाज जातनू जोई ये छे, एकादू द्रश्चे पण आपड़ी आखना पड़दा उपर एवू चोटी जाए छे, जीवन न अंत सुधी आपड़ा थी ये बुली शकातू न थी, एमा पण अत्यारे तो पाच्छा टीवी आवया, अन टीवी मा किटला जाज जातना द्रश्चो आवये, जे सब परिवार न जोवा जोई ये, न जोई शकाई, एवा पन द्रश्चो बुजावता होयो, एमा थी केवी प्रेणा प्राप्त करता होये छे, नडियाद मा पड़ए खरी बगत छे कमलेश बाई, कमलेश बाई न एना मनमा केंक विचार आवयो, टेलीफॉन डिरेक्टरी खोली, एनी अंदर थी 131 नंबर 131 स्काडियो, अने पची रिल्वे स्टेशने नडियाद ना रिल्वे स्टेशने फौन करियो, डौट वर्ष पहला प्रसंग बनी चुकेलो, एने फौन करियों पची कि दुख बं पुलाव मावी, पिला डोग आवे चे, स्नीफर डोग बॉम पकडवा वाला, एव डोग लाई दियाव मावे चे, एक दम तपास करी ट्रेन मां थी, बदा उतार दीदा चे, तपास करी पन कई पकड़ायो नहीं, बदा फरी थी संशोदन करी फौन आयो तो क्या थी, एक व पकड़ायो तपास करता करता कमलेश भईनू घर पकड़ायो, ये लोकोन जेल मा लई गया कमलेश भईने नी पतनी ने, पली चोकरी पर कोई नी शंकाद मा गई, पिला लोकोन गी फोन तमेच करो चे, कमलेश भई कहुं करतोद नथी, उन सतसंगी चू, मारे शुकरवा पारत वर्षनी अस्मीता चे, छता पन लई गया थर्ट डिगरी पनिश्मेंड पिलाबदा ना पीचा, बे दिवस सुधी सक्खत मार पतिने न पतनी ने मारयो चे, कारण के आंतकवाधी कुरुत्य मा तो सरकार सहेट पन कहारे कोई ने छोड़ती ना थी पोलीस खातो, बर ये वक्ते बली 10 वर्षनी चोकरी ए पो ते खुणा मा ओभी भी रडवा लागी, एटले येना मामा के एक शू तू शुकरवा रड़े चे के, आपड़े के खोटू करी न थी तो, ये वक्ते बली चोकरी वो लिए ठीक, मामा हूँच फोन करती थी, येना मामा न आश्चर परियु थे, तुँ फोन श्याना माते करती थी, पची पोलीस ते चोकरी न बलाबर इमांड पली दिख्ते फोन श्याना माटे करया, क्या थी प्रेना मली? ए वक्ते 10 वर्षनी चोकरी कहा चैक ती वी मां दूर दर्शन उपर आखे सीरियल आउती थी, ये आखे सीरियल मां थी मने प्रेणा मड़ी चेगे बाई आरी ते फौन करी अने लोकोन हेरान करती दी के तमें त्यां बॉंग फुटवानों चे एमा थी मने प्रेणा मड़ी एक दस वर्षनी चोकरी आखे सीरियल मा जोई अन पची केऊ बुधु कृत्या करी शकेचे आ अविवेक चे महराज अने उपनी श्रत केचे आ अविवेक टाड़ो पछी कमलेश बहीनों सारंगपूर पत्र आयो तो नोटीस बड़ पर आखो पत्र लख्यो तो ए वेक ती आखो रड़ता रड़ता पत्र लख्यो स्वामी अत्तार स्री माटलू दुख्मने क्यारे पड़ियो ना थी पन अव कोमा अत्तारे जेबदी परिपक्वता नानी उमर्य आवती जाएचे पुक्तत आवती जाएचे नू कारणा वधू टीवी छे एटले यहां उपनी शत्मा आपने क्या चे कि आपड़े तो बगवानना भक्त थेया चे तो आपड़े बद्र जोवाननों आगर राखो तो ब अपड़ी परंपराम अपना दर्शन नो इशक चे गुणाती तानन समी ए महरादनी पाचल पाचल दर्शन करवा मटे दोड़े हता रात्री ना समय जागी ने पन महरादना दर्शन थाए एना माटे पोते वरस्ता वरसाद नी अंदर पन निवा नीचे पोते उबा हता ए आपड़े करवाना चे लेके बगवान अने संतना दर्शन करवा बीजू बद्रम पश्ये मां एटले दरेक मां सारू जोव पिला अबावगुण न सामबढ़वा आ अबावगुण जोवा नहीं दरेक विक्ति मां दोशो सभाव हशे पण येनी अंदर थी कहींक सारू आपड़ेक रण करी लिए बगवान बुद्ध पोताना शिष्यो साथे जता था अने कुत्रू मरेलू पड़ी तू बगवान बुद्ध्य बदा शिष्यो ने उबा राख्या एकदम सखत गंद आवती थी एके बगवान आगर लेलों के बहु वास्त मारे छे बगवान taćपजे मानेनी जे दातनी चमके छुडती न थी मरेला कुत्रामाथी पन सारू जोरी छेक्या धत्ता त्र एच ओवीश जेकला गुरू करीया था दुड मा थी, पोदडा मा थी, वेश्या मा थी, वुरुक्ष मा थी, दरेक वस्तो मा थी अमने सारा सारा गुरुण कहरां करे आता, गणू दारो के नववानू टका खरा भशे, पण केंक तो सारू अशेन, साहिं बापा गणी वर आपन ने उपदेश मा कहा चे, कोई व्यक् आ सत्संग मा कोई व्यक्ती नभ्यों छे, तो एम समझूक एना मा अवगुण करता गुण वदार अशे तोद नभी शके, बाकी आ बाकी या बीएपीए संपरदाय मा रही दनों शकाए अवगुण वदार होए तो, एले जिटला के आवे चे बदा गुणवान छे, तो जा सत्संग मा टकी शकाए, एले दरेक नी अंदर थी, आपड़े गुण गरहन करिये, अंदर एक मा थी जो सारु गरहन करिये तो आपड़े पोते गुणवान बनी जिए, गडपूर मा स्तरीजी महाराच परमंसोन पिरस्ता था, बदा परमंसोनी पंगत बैसी गई थी, महारा पंगत मा फरवा मंडिया, तो आपड़ी पासे कोई आवे, तापड़े शू आपिये, चटनी थोड़ी अपाए, पिलान खावान होए, तो दरेके सारु सारु आपियू, कोई के मिश्टान आपियू, कोई के सारु पाक आपियो होशे, वद्दा आपियू, अन छेवटे मह महराज पासे आवें, पत्तर बरेलू हतु, महराज के वाह, तमारु पत्तर तौ आखु मिश्टान थीच बरेई गियू, सारी वस्तुव थीच बरेई गियू, पचि महराज ये संतोन कीदू, के तमें मागवा निकड़या, अन दरेक माती सारु सारु लिदू, तो तमारी पासे केटलू सारू थेग्यो एम मिष्टान आपड़े सारू पसंद करियेचे एम दरेक विक्ति माती सारा गुण ग्रहन करवानो आगरे राकिये तो आपड़े पण एटला गुणवान थता हईयेचे एम मंडुक के उपनी उपनी शद नी अंदर बीजी तो आत्मा प्रमात आत्मानिके टलिक गहन वातों चे पण मुख्य आ उपनी शद नो जे शान्ती मंत्र आपने दर्शन नो विवेक स्रवन नो विवेक ए रूशिवरियो शिख्विर्या चे अईया मंडुक्य उपनी शद ए पुर्ण थाएचे वेनव उपनी शद जोवानो आपड़े प्रार बारत वर्ष मां कुल चार वेद चे रुगवेद, यजूरवेद, सामवेद अने अथर्ववेद आजे उपनीशद चे यजूरवेद नीजे बेस नहीं ताओ चे कृष्ण यजूरवेद अने शुकल यजूरवेद एमां कृष्ण यजुरवेद मांती तैतिरीय कपिस्ठल कठ मैतरायनी अने कठ आ चार प्रकानी शाखा एक खुबज प्रक्ख्याद चे एमांती कृष्ण यजुरवेद ना तैतिरीय आरनेक ना 7, 8 अने 9 मा प्रपाटक ने तैतिरीय उपनीशद एक एहा मावे चे आ उपनी शद्नी अंदर त्राण वल्ली एक खुबज प्रख्या चे वल्ली एटले वेल लता इमा थी त्राण वल्ली खुबज प्रख्या चे एक शिक्षा वल्ली बीजी ब्रह्मानन वल्ली अने त्रीजी ब्रुगु वल्ली बारत वर्षमा रुष्यमुनियो पोताना शिष्योने आ प्रकानना सुन्दर संस्कार आपताता एनी वातो आनियंदर आवेचे एमा प्रथम शिक्षा वल्ली आपड़े समझवानो प्रहत्न करीशु एनो पण खुब सुन्दर शांतिपाट चे ओम शन्नो मित्रह शम फ्रगु वल्ली आवेचे एमा ब्रह्म विध्यानी वात आवेचे तो ब्रह्म विध्या पामवा माटे अपनी केटलीक पात्रता किघवाए ए पात्रता ख्षेन अदारे किङदवाए ihnडिले रुषि वरियो ए पोताना शिष्योने केटलीक शिक्षा आपताता एनी वातो अनि अंदर करवा मावी छे रुतम चे स्वात्या ये प्रवचनेच सत्यम चे स्वात्या ये प्रवचनेच तपस्च स्वात्या ये प्रवचनेच आरी ते सत्य थी मांडी अने चेक तद सिद्धी तपस्त तद्धी तपह एम मांडी चेक सुधी केटला गुणों आपड़ी केड़वाए तो आपड़े ब्रह्म विध्या प्राप्त करीश किये एनी खुब सुन्दरवातो करवामावी चे एनी आपड़े समझवानों प्रहत्न करीशू एमा प्रथम आदेश ए रूशियों पोताना शिश्यों ने आपे चे के रूतम चे स्वाध्या ये प्रव चने च आ रूत एटले शू तो रूत एटले रूत ना काईदा ए समगर ब्रह्माण निंदर व्यापी ने रेला छे जे महीं आपड़ केंक वस्तु बनावी हो केंक मशिनरी बनावी हो तो एनी पड़ केंक काईदा होई छे एना केंक नियम होई छे एमा समगर ब्रह्माण जे चाल एनु वजन चे, आटली वजन दार प्रुथवी चे, छता पन केटली नीमित पोतानी गती थी फर्या करेच, कोण फेरवनार चे एने, आपड़े एक बमेडों फेरव होए, नाना आईशू, एटला आपड़े बुदार अमे आईशू, एक बमेडों आपड़े फेरव होए, कईउ मशीन मुक्यूच, कई मोटर लगाई चाने फेरव माटे एक गती थी फर्याच करेच, आपड़ू जे फेरवे चे रूत ना काईदा चे, आपड़ा शरीर मापण केटलूब पिंडेशू, ब्रम्बांडेशू, पिंड अने ब्रम्बांड साथे जे एकता चे, एक आ तारा मंडल, आ सुष्टी नों आपड़े केटलोग विचार करी रहाचे, एमा थी आपड़े परमात्मनों महीमा समझाये चे, सो अबत तारा मंडलों चे आवा, अबजो तारा मंडलों चे, अबजो आकाश गंगाओ चे, ए तारा मंडलों उपर कोने राख्या आशे, अत् अपड़े शिखामावे चे, के सुरिय तो नाना मा नानो तारों चे, बीजा जे कई देखाये चे, तो सुरिय करता अनंत गणा मोटा तारा चे, पन दूर चेटले आपड़े नाना देखाये चे, आटला अबजो तन वजनना तारा, ए आकाश मा केम अटधर रहा चे, एने जिल्नारू कोण अशे, ए चोकस परमात्माना नियम वगर ए शक्य न बने, प्रथमना 27 मा वतनावत्मा स्रीजी मारार लखे चे, के पाल विनानो समुद्र मरियादा मा रहे चे, समुद्र मा केटलू वदू पाणी चे, पन कई पाली कोण करवा गयू, छता पणे पोते मरि आदामा रहे चे, सुरिया चंद्र उधाय अस्त पणाने पामेचे, सुरियानू प्रूथ्वी वच्चेन अंतर नव करोड माईल नों अन्तर छे, आपडू अने सुरिया वच्चेन अंतर 9 करोड माईल आपने गणी वार फूदेडी फरताओं तो कटली वार जग्या बढ़ लई जाएं थी आम जाएं त्याँ जाएं एक जेगे आपने फूदेडी नो फरी शक्किये आकेम बगवाने कटली सुन्दर रचना करिये चेक सुरियानी फरते प्रुथी फरे चे एक सर्खुज अंतर प्रुथवी जे साड़ी 23 अंशे नमेली चे एटला जंशे नमेली रे चे ए जे बदू फरे चे ए बगवानना रूतना काईदा चे चंद्रानू प्रुथवी वच्चनू जेकी अंतर चे ए पण सर्खुज एमा पन जो थोड़ोग फिरफार थाए तो बरती जी अत्यार्य जावे चे बरतीनी मात्रा वदी जाए औने दरियानू समगर पाणिये प्रुथी पर फरी वडे एले बरतीने ओटने नियंत्रीत करना रू आ अंतरपन बराबर रे चे जड़ना बिंदू माथी मनुष्यनी उत्पती थाई चे आपड़ा बदानों जनम जड़ना एक वस्तु छोड़िये ए नीचे पड़ी जाए चे जो गुरुत्वा कर्षण परमात्माई न मुक्यू होत तो अपने वस्तु समझाती ने थी पन गुरुत्वा कर्षण न होत तो आपड़ी कोई क्रिया थाएद नहीं आपड़े शर्ट पेरिये चे अन पची उपर ती आएद नहीं पड़े चे टाएद नहीं पड़ेचे तो छंद्र उपर अवकास यात्री ने अमेरिका मुक्ले चे तो चंद्र पर जवानु होई एमौ त्यां कितलाग मैनावो सुदी रेवानु होई चे तो यहनी तालीम आपे चे तो संड़ास जता 30 दिवा सुदी मा वैच अवे शिखवानुए संदाज जताए तो ना-बाल को इन शिखवानुए पन शिखवँ पड़े कान के चंद्र पर जाएन पर्षिया करवा नाथी त्या घुरूत्वा करशन नथी गुरूत्वा कर्शन ना अभावमा क्रिया करवा नीचे, अहीं आपड़े पाणी पी एहुं उपर तीड़े उनों मोडा माज जाए, चंद्रपर जाओन पशी पाणी रेडोत नीचे पड़ेद नहीं, गुरूत्वा करशन नथी, हवामा न हवामा ऊपर पाणी फर्याच कर तमार के एक बिस्कीट खाओ इन्हावामा उलाडोत नीचे आवेद नहीं गुरुत्वाकर्षण ना अभावमा केटली तकलीप पड़ेचे खाता पीता नाता त्या तो नावाद्वान होएद नहीं पड़ेचे एक गुरुत्वाकर्षण बगवाने आपन नापियो छे एमाप सर पाचू एमापन जो पाचू वधार गुरुत्वाकर्षण होत तो वर्साद मू टीपू माथा पर पड़ें तो एक खोबरी फाटी जाए एक वर्साद ना टीपा धी पन मानस मरी शके गुरुत्वाकर्षण ग्रेविटेशन वधी ग्यूएटले गुरुना ग्रह उपर गुरुत्वाकर्षण वधार चे तो त्या मानस ओरहीत नथी शकता सजीव सुरुष्टी नू अस्तित्व शक्य नथी बनतू बगवाने ग पुरुत्वाकर्षण नू पन ए बेलेंस करियू छे वातावन सुन्दर आपियो अख्खा जगतमा खुबस सुन्दर अचना अबदी जोहिए छे तेरे आपने लागे के चोक्कस आनो करनारो कोईक हशेज इनो क्रियेटर को खोच जोहिए ताजमाल आटलो सुन्दर जोहिए तेरे आपने परमात्मानो इन महीमा समझाए छे के चोक्कस आवदू करनारा कोईक हशे ज्याजया नजर मारी ठरे, यादी बरी त्या आपनी, आसु मही ये आँख थी, यादी जरे छे आपनी, नब विशे तारा तना, जुमी रहा चे जुमका, ते याद आपे आँखने, गेबी कचेरी आपनी, ज्याजया नजर मारी ठरे, मारी नजर ज्याजया ठरे छे, त्या खरेखर आपनी यादी बरेली चे, हे बगवान तमे आ सर्जन करियू चे, एमा खरेखर दिव्यता चे, छता पन के टलाक मानसो पोतानी बुद्धी नो अहंकार करे, बगवान ना स्तीतो नो स्विकार करता नथी, अनके चे बिग बैंग थीरी, एनी जाते जगत थाई ग्यू अने मानस जनम्या, पशु पक्षी जनम्या, अन स्रुष्टी चालया करेच, एमा कोई करना रूचेद नहीं, मानसो नी मुर्खता आवी पन होएचे, पन शु कोई दिवस यहू शक्या बने, कि कोई प्रेस नी अंदर बदा अक्षरो अल्फाबेटिक, पहला जूना प्रे अन्दर गोठवा पड़े, अन पची फटाक करें, पची विली चाप पड़े, एमा एक वर धड़ाको थाए, अनेक साथे अक्षरो बदा येनी जाते सेट थें डिक्सनेरी तेयर थाई जाए, अक्षरो बेगा थें डिक्सनेरी बनी शके खरी, एवी आ मुर्खतानी वातो गणी वखत आपड़े करता होईये चे, पण मोटा मोटा वेग्नारीको आइंस्टाइन, न्यूटन, एव दा सीकार करेचे, न्यूटन को ते कहाचे, न्यूटन एक इटला बदा संशदोनों शोध आपी चे, पण न्यूटन कहाचे एक जारे हूं बगवान नी रचनानान अपने लागे, अमुक वर्षों सुधी काड़ा, पची समय जटा दोड़ा, पची खरी पड़ आबागवान नी रचना चे, आजी विग्नान वाड बनावे चे, पर काड़ा बनावे, थो दोड़ा बनावे, पणे वो एक वाल तो बनावो, क्ये अमुक वर्षों सुधी का नानो टेटो और पहलो तडबूच एक नीचे वेला चे साव सामन ये पटला वेला और इना पर आवड़ा मोता तडबूच बगवान ने के करता आवड तू नथी आव मने थुड़ाक दिवस काम सौप युद बदू सेटिंग करी आपू नहीं गणिवार आपने थाई शेक म वावा जोडवाई उने एक टेटो एना माथा पर पड़ियो सरच अंतरदस्ति एक बगवान जे करश बराबर छे टेटां जगे तलवू चूपर होत तो अने पड़ियो होत तो बगवाने बहु विचार करेओ छेक एक एक रचनार इंदर पन मानस न थाए के सीताफळ केट गेमने जे करिऊ होचे एक सारा माटेज करिऊ होचे एटले आँ थोड़ो कर विचार करिये बगवान ना करता है पड़ानों तो आपड़ो अहंकार एव दो अगणी जतो है छे महराज कारियाणीना दसमा मध्यना एकिवस्मा पन केचे के कल्यान नी अर्थे तो बगवान एक करता पणू समझू एच कल्यान नू परम कारण चे एटले आ उपनीशद नियंदर प्रारम मा केचे रूतम चे स्वाध्याय प्रवच अने चे रूत आ भगवानना काईदाने समझवानों प्रहत्न करो ए जोता तमने तमारों अहम ए उगडी जशे औने भगवाननों महिम ए अपार समझा शे बिजू आनी अंदर आगणना उपदेश नी अंदर केचे के सत्यम चे स्वाध्याय प्रवच अने चे बिजो उपदेश रूशियो पोताना शिश्यों ने आपे चे के आपड़ा जीवन नी अंदर परमात्माने पामवाना मार्ग पर चालूँ छे तो स सत्यानी निश्टा थवी जोईए सत्यानी द्रडता थवी जोईए सत्या एटले जे लवकिक वहवार मा आपड़े बोलिये चे ए सत्यानी पन वाच चे साथे सत्या स्वरूप एवाजे परमात्मा एनी अंदर पन आपड़ी निश्टा थवी जोईए ए बे आदेश अहीं अप्रियम एहां कई चेक हमेशा आपड़े सत्य बोलू जो इर शेंज वड़नो नाकृत्त माटे नौकरी माते लगनमा गोठ्वाटु ना हुल कि तो उमर मां सत्य बोली आपड़ी जी मिलकत हौई नहीं यहना करता वधार बताविए एक दिकरो शू करेंचे एक आम तो एकादी अमारी नौकरी तो छे साथे साथे बीजो बिदनेस चलावेचे अमेरिका गणीवार जईयायोचे पन त्यां कच्रा बोता साप करतो होए यहां त्यां अमेरिका गणा जाईशने आपड़ा हरी पन गणा अमुक तो मोटेल होमा कच्रा पोतान पेली चादर हो धोता होए न अहीं थी गणा काठियावड वड़ा मुंबई जाईशने चू करेंचे एक मुंबई मा मारो बंगलो छे बद्यान गरिया में गयाशने मुंबई मा पन बंगला तो बहु ओँ ओछाना होए बाक चे एमारे आताता अवा गर मारे अनपची काठियाड मारे रौफ मारे के मुंबई रही चे शू मुंबई ये मारे चे बदू जोयू अपड़े गणा ना घर गणा चे सुखी पन चता पन यहां के चे क्या आपड़े पोतानी सत्ता संपती पोतानी उम्मर ए बदाम पन आई फोन करे कारे करू पर के छे घरे यहां मीटिंग मा वानू छे एक ना के सचिन वई बार गया छे के घरे आजर न थी आओ जवाब आपी दे एकला आपने आपने कापड़े क्यां जुवा गया छे एवा केमेर आवा दरे खरीबक तुन घरे मुकवा छे देखाई जाए आ जोकनी अंदर किर्ती पन गणी वकत गटी जाए कारण के जी असत्य बोले आपड़ा करता वदार कमा तो यहू लागे अन असत्य बोली इनलोको वदार धंदा मालों फाइदो करता होई यहू लागे छे पन शास्त्रमा आपड़ो यह मत न थी सत्य निष्टा एक टकावी मड़ी गियू सत्य वादी हरिश्चंद्र गमे तेटला विग्णोनी वच्चे पन एपोते डग्या न थी एटले अपड़ा जीवन मा पन आवी सत्य निष्टा होवी जोई है आजे लोकमा सत्य मेव जयते ना बढ़ले असत्य मेव जयते जी असत्य वदार सारीरते बोली चेके एनो विजय थतो है जे आई वदी व्याख्याओ बनी चुकी चे पन आपड़े शत्संग माया चे एटले क्यारे असत्य न बोलू पन आनी अंदर केटलोक एक विवेक बतावी रहा चे के सत्य क्यारे न बोलू जैरे पारकानों ने पोतानों द्रोह थतो होई एउ सत् अपड़े जोई होई छता ए वक्ते सत्य नई बोलू आनू ए वक्ते असत्य बोलू आनू एटले सत्य नी अंदर पन केटलोक विवेक आपने शिख्वी रहा चे स्रीजी महराजे खुबज मोटू कारिय करियो आ कल्यूग न अंदर पन सत्य निष्ट एवा बक्तों नो समा त्यार करियो हो तो एटले आवा सत्य निष्ट भक्तों ए महराजे त्यार करिया बीजू आने अंदर एक विवेक शिख्वे चे के आपने हमेशा सत्य नो आगरे राखवानों पन जारे बगवान ने संत के एनी मर्जियों एक असत्य बोलूआनू चे तो असत्य बोलूआ गणिवार मानसो सत्य मां एटला लल चेही जाए हूं सत्य निष्ट चू क्यारे खोटू बोलतो न थी पन भगवान ने संतना अपड़े सया चे ए असत्य बोलूआ थी राजी था तो असत्य बोलूआनू प्रेमानेन स्वामी किर्तनमा लख्यू चे करी छल कपट हराम तमे राजी करीश महभारत न युद माशू परिष्टिती सरजाई युदिष्टीर ए सत्य निष्टता सत्य वादी हता क्रिष्ट बगवाने की इदुग तमेम बोलो के अश्वत्यमा मरायो चे युदिष्टीर न बोली शक्या सत्य निष्टता बगवाननू वचन न पड़ी शू बोलिया अश्वत्यमा हतह नरोवा कुंजरोवा नर चे के हातीचे मने खबर नथी जानताता के कों मरेओची खातीच मरे चे शता पन एपोते बगवाननू आग्ण्याती असत्य न बोली शक्या तो युदिष्टीर शारा हता ॆ था चतापन युदिष्टत करता अ परियुँचे माटे सत्यमापण केटलोक आ विवेक शिखवानों छे के प्रमुक्साही महराज जिवा पुरुषापण की कारीय स्वपे ए आपणने सत्य बोलवानी प्रेणा अपतात नथी छतापण एना आदेश प्रमाणे वर्तु ए साची आपणी सत्य निष्टा ए बनी जीवनमा तपनो आदर्श्वन बैसाडवो जोई शे तप करवानों छे बारत वर्ष्मा गणावदा रूशी मुनियों अखंड पोते तपस्चरिया मा रत रहत अपड़ा स्वामिनारीन संप्रदाइमा तो महराजे निलकंठ वर्णी वेशे पुल्हास्रममा चार मास परि अपड़ा जीवनमा कहीं हो जुए गुणातित स्वामिना जीवनमा यू तप पतो स्वामि साव साधू जमता अन जमे एमा पण पाच्छू पोता न जरूरी यात्वए ना करता पाच्छू जमे गुणातित स्वामि पोता नी केड़ पर हम्मेर्शा एक दोरो बांधी रा खबर पड़ी जाएके पेट तणाएचे, आपने पेंट बादी होए, पेंट पेरी होए, और खावा ब्यासेत गणा पेली क्लिप डिली करीं बेही जाएचे, अथा पट्टो पेरी होए तो खाती वक्ते सवाई पट्टो काडी नाखू, तो पेट थोड़ू वध्यतो फाव प्रकार नुट पट्ट चे, योगी बाबा केता के सहन करो, शु सहन करो, परिस्थिती ने सहन करवी, जया त्याँ जेवू त्यवू चलावी लेवू, एपन एक प्रकार नुट तप चे, गणा एकादशी निर्जडा करी शके, पण इने ब्यस्वाम के इक आगू उताई, ए सहन करी शक्ता न थी, परिस्थिती उतारो आपने आगो पाचो मले, ए सहन करी शक्ता न थी, एटले योगी बाबा के चे गिए विवीद परिस्थिती जे कई मले, एनी अंदर सारदार पार पडवू, एपन एक प्रकार नुट चे, बीजू तप शब्द सहन एपनेक तप छे, गणा आपने उपवास करिये, पन कोईक शब्द बोली जाए, ए आपड़ा थी सहन थता न थी, बगजी महरात ने काहे माप्रकानू तप तू, कोई गम्मेते बोली जाए, पन अखन ए पोते हस्ता रही शक्ता, मानस्वमा सहन शक्ती खुटे छे, द्रव स्वाध्याय प्रव चने च, क्याता का आपड़ा जीवन मा एक दैहीक तप करवानू, बिजु परिस्तिती जियेत तई परिस्तिती प्राप्त थाए, एनी अंदर चलावता शिखिये, कोई शब्द मारे ए सहन करता शिखिये, ए पन एक प्रकानू तप चे, एले तपनो इले तप जे करिये, ए भगवान अने संतनी प्रसंता माटे करिये, तो ए आपड़ा स्वास्ते माटे अने साथे साधे भगवान ने राजी करवा माटे, ए तप ए उप्योगी बंतू है चे, एले तपनो आदेश आनी अंदर आपिर्या चे, आगल आदेश आपता यहां तै आपतरतना घंशयामस्वामी हता, ए घंणी उखत वात करता, कि आपड़े कंठी दार्न करिये, गड़ाम कंठी पेरिये, पचि कही एचे अमे सत्संगी ठई गया, ए गशयामस्वामी गड़ामा कंठी नंकी, पन पोता नी जातने पूछू के मारी आख सत्संगी थईछे, म सत्तसंगी थयीओ हुँ एटले कौणा आतमा आतमां सत्तसंगी थवानुए वस्त न थियम उत्यत चह, www.скоеver.aloo.et मारा इंद्रियों ने अंतंदा कर्णни सत्तसंगी कर्वाना थाHS। एक उसोंग माँ चाली जाय चे मारी आखनों सत्संगी बनाव। मारा कानने सत्चंगी बनावु, मारी इंद्रियो जे विशेतरप दोट मुकेचे ने पाची वालू ए दमस्च, ए दमन चे, अने दमन करी एमाथी शक्ती उत्पन थाईचे, गांदारी या आखे पाटाबांदी राखे आता, एमाथी केवी शक्ती उत्पन थाई, के पेलो ए माथी पने प्रकानी शक्ती उत्पन थती होएचे, बीजू आपड़ी जीबनो दबन करीए, जीब जी आपड़ी रसास्वात तरप खेची जेती होए, जे सत्चंगी न खावानू ए बजारू खानी पीणी, छता पन रोड परती पसार थाईए, एले मन थाई जये के सामी, खाईली एन शु वान्दो छे, गणा अमने पूछे, सामी तमे ना पाड़ीच बजारू खानी पीणी पने पने एक मारो मित्र छे, तने एक दम चोख्खु बनावेचे, पाणी पुरी पने एक दम चोख्खियां, बटाटाले एपन सारा होई चणा वापरे छे, कांदा त अंदर नाकतोद नथी, तो खावाम शु वान्दो छे, आपने जीब आपड़ी दलीलो करी-करीन दोरी जाई छे, एक कोल्डरिंग पीवाम शु वान्दो छे, जीब ने आपड़े सत्चंगी बनाई नथी, एले सत्चंग मावया चता पन बजारू खानी पनी खावानू म एटे डुंगली लसंग ने आपड़े छोडी शक्ता, नथी एटले केच एक दमन करू, गणा के स्वामिलार ना सत्चंगी त्या पड़े कही खावानू रयूत नहीं, आपड़ा डुंगली लसंग ना पड़ी एमा कही खावानू रयूत नहीं, वीजो केटलू बदू खा स्वामि एमनी साथे रया, एमने पिर्शू, पचे एमनों इंटरी लिदो के साहीं बपान शू भावे छे, तमने खबर पड़ी तमें सेवक संतता, एक ए आठ महीना प्रमुक्ष्वामिनी साथे फर्यो, पन कही खबर पड़ी नहीं के एमने शू भावे छे, शेमा रूच यहने रस्तास्वाज चेतने, काण के जीबनू पोते ए दमन करी शक्या चे, एले आँखनों दमन करू, जीबनों दमन करू, तवचानों दमन करू, तवचानों दमन करू एटले, यहने शू मारवानी चे, पन तवचाना एना रंग रूप मां आपड़े लागी जीए चे, हुँ उजड़ो देखाऊ लिरी आपिलो लिरील लाइप बोई ने हमा महवारनपुर मा गस्याज करिये अर्दो कल्ला खुदी उजड़ा देखावा माटे एत्वचानू दमन नती वधारे सारा देखावाना प्रहेत्नो करिया करिये पन शू सारा बगवाने जे मोडेल आपन आपि एनू एज रियावानू छे कश्यो फिरफार थवानू न थिया पावडर लगावशो तो लगावशो एकला वार सुधी उजड़ा देखाशो पन हामे वडान खबर छे तो कालो बूट पन पावडर थी दोडो देखाई छे एन बारे प्रक्रन चलाव़ त्येथ प्रक्रणा जोतू कायम मते नोतू कियो प्रक्रन आतू कि शरीर पर हात फेरवान द नहीं एक वर खाली काले प्रहत्न कर जो सवारे नाती वकते नावाब्यसियने नल नीचे ब्यसित जवान परमनसोशु करता न दीके तलावमाँ डुपकी मारीन बार निकळीत जवानू आम पण नहीं आम पण नहीं कैं फिरवानोद Nun हाथ तंनहीं हाथ केम फिरवान मन्ताईज मेल काडवो छे अथा वदारे सारा देखावो छे उजड़ा थवो छे एना माटे महराज के मारे महरा साधुओनों देखवाव टालवो छे आउ प्रक्रण चलाई तो एक वार खाली प्रहत नत कर जो न फावे हाँ हाथ फिरवा अगर आपने सुखत नावे नायाव एव लाक्षेत नहीं आउ पन प्रक्रण महराजे फिरव तो त्वचानू दमन करवा माटे एक आ प्रकानू दमननों आदेश ए आपने आनी अंदर आपिर्याच योगी बापा तो कहता गे देहने खासडा जेव करी नाखू श्याना जेव खासडा जेव परपोला जेव न राखू आपने देहे टलू वालू चे नेटले बवव मनें दमारा देहने कहीं थाई जाए तो देहे पर एक खिल था एमा सेंसियेटिव थाई पर देहने खासडा जेव करी नाखू ए उपनीशे नियंदर आपने शीख आपिर्याचे बीजु कहेचे गंदने जीतवी शब्दने जीतवा एनुपन आदेश आपने आपिर्याचे आ प्रकारे दमन करवानी वातो करेचे पछी कहेचे शमस्च स्वाध्याय प्रवचने दमन ए इंद्रियोंनु करवानुचे अने शमन ए अंतह करणनु करवानुचे इंद्रियों 10 चे अने जे अंतह करण चे आपड़ा मन बुद्धी चीत अने अहंकार आज ए अंतह करण चे इनुँ आपड़े शमन करवानुचे शमन एकले मननु शमन एकले शू तो मनने आप बगवान मां जोड़वानूँछे करा मन आपड़ा मनमा जाज़तना संकल विकल तरक कुतर्क ए चाल्या करें छे मनन अवश्यानां कारणम बंद मोक्षय हो मन एज मनुष्याना का बंदन औने मुकतिनू कारण छे एना माटे मनने भगवानमा जोड़वानूचे प्रथमना आड़त रिस्मा वत्नावत्मा स्रीजी मारा लखी चुक्या छे के मनने भगवानना चरीत्र रूपी जाडामा जो परोवी मुकिये तो मन जिताये छे बाकि आ दुनियामा मन जिताये उचेत नहीं जितम्स जगत के न मनोही येन जगत कौनेजी जितू शिकंदरे न्यापोलियाने जगत बले लओकी थो डाउड़ा गणा राज्यों के देशो जिती आ आशे पने जहां सुदी मन जिताएतु नथी त्यां सुदी जगत जिताएतु नुसी ए मन जितवानू चे एनों आदेशiros अपमे माड़ा करीये छे आ बक्तियादी करिये ध्यान करिया छे शाना माटे मन जीतवा माटे आपड़ा मनने विशय माती बार्थी वृत्ति खेची अने बगवान मा जोड़िये छे एटली एकाकार बगवान मा वृत्ति जोड़वानी मुक्तानन स्वामी माडा फेर होता 50 माडा फेर होता अपने था एक मुक्तानें स्वामी 50 सज माला पण मुक्तानें स्वाही नी माला के भी हती माला फेरो तो है एक एक मन के स्रीजी मारादनू स्मरण करवानू माला मा स्वामी नाम तो बोलाए पण साथे साथे महरादनी मुर्ती अखंड मननी सामे रमती रे 107 मन का सुधी पहुचया होए पण 108 मा मन के कईक जगत नू काम याद आई जाए के मारे तो बीजू कईक वांचवानू बाकी चे कईक काम करवानू उचे बांत काम नू जोवानू बाकी चे अन त्याज आखी माला बदी फरी थी माला कैंसल आवी जो आपने प्रमुक स्वामी आदेशापी होए चातूर मास माच के चार महीना आवी माला फिर हो जो एक पन माला फरे एक माला ना फरे हां एक संकल्प वगरनी आ साधना चे आपड़ी सत्संग मां प्रगती के मोटप आनी छे मोटप आगल बेसाडी एक आप पाचल बेसाडी है एनी मोटप स्वामी आण संप्रदाई मां छेद नहीं प्रतमना एकत रिसमा गी दुग निष्चय करीन मोटप छे जैने बगवान नो निष्चय होई जैने बगवान मा वदार प्रिती होई बगवान मा जोडायलो होई ए वेक्ती सत्संग मा ए मोटे रोँ छे एटले मन ए बगवान मा अरपण करवानू छे बीजु मन ए बगवान ने संतने अरपण करवानू स्वापी देवानू आपणो मन दार्यू नहीं करवानू सकी मेली दे मनना मरोड ने अपणा मन दार्यू बढ़ो सत्संग माया पची ए मुकीद्य वानूँ छे एकले आनी अंदर आपने कादेश मनने वश करवानू बिजू छे बुध्धी ने वश करवी बुध्धी वश करवी एकले आपने बवुध्धी शाड़ी होई है बनेला होई है तो मनमा संकल्प विकल थाए के बगवान अने संद केम आम करता आशे आना करता आवायो जनो करवा जुए आवधु गणी वार आपने लागया करेचे पन बुद्धी नी अंदर निष्चे करवानों के बगवान ए सरोपरीच छेज कोई भीजो आपने कही जाए के समयान बगवान करता बीजा कोक मोटा छे पन एक वर आपनी बुद्धी मा निष्चे थे हो अक्षर ने पुर्षोतम नी उपास दानो पची गम्मे तेटला बुद्धी शाली आपना साहेब हो होय के कलेक्टर होय के मोटो वड़ा प्रदान हो यह आवे छता पणे नी बुद्धी मा थी निष्चाइन न फरे ए बुद्धी नू शमन कर्यू केवाई त्यार पची क्याचे मन बुद्धी चीत चीतने वस करू एटले चीत महराजे वतनावत मलक्यू छे के चीत ए दरपन जेवू छे चीत ए मध जेवू छे एन इंदर चोटवानों सबाव से वद्धू चोटे चे पण बगवान अने संतना चरित्र सिवाई बीजू कई चोटाड़ू ने अने चोथी अंतह करण चे अहंकार अहंकार दारन करवो कई अहंकार हूं आटलू बणेलो छूं आटलू कमावू छू ए ने पणू बगवान नो दास हूं बगवान नो भक्त चु अनमान जी लंका मा गया लंकानु दहन करियू पोताना पुछडा द्वारा पची रावने पकड़ी अने पोताना राज्यमा लाया अने पची रावने पेल्लो प्रश्ण पुछ तु कौण चे हनमान जी परीचे आपीशक होत कतारी नगरी बाली एवू हनमान चु अनमान जी पेल्लू वक्केश्रू बुल्या मै रगुपती सेवक कर दूता हूं रगुपती एवा राम एनो सेवक एनो दूत चु एम आपड़ा बुदानो परीचे पन आपड़ी लौकी कोई ओडखा हुआ हुआ हाया राम जाया हुआ हाया हुआ ह subscription to perfect